Hi guys मैं औजेकमबो ज़ोर यहां पर मैं बात करने जा रहा हूं कि अगर आप आर्वेधिक मैडिसियन इंडिया में बेचना चाहते हैं तो कैसे हैं सकते हो हमने कफी बात कि छह किसे अर्वेधिक मनॉफेक्ट्रिक कंपनी सुरू कर सकते हो कैसे माऊक्टि कंपनी सुरू कर सकते हो कैसे आप कर सकते हो कैसे आप रिटेल कर सकते हो लेकिन आप बात आती है कि अगर आप आर्वेदिक मेडिसीन को बेचना चाहते हैं तो उनको किस-किस वैसे बेच सकते हो सबसे पहले के बारे में जो आर्वेदिक होती है युनानी मेडिसिन होती है, जो सिध्व श्य के आदर तो वह regulate होती है drug and cosmetics act के अंदर जो अर्वेदिक मैडिसीन का section जो उनसा act लागू होता है आर्वेदिक medicine पर युनानी पर शिद्धा पर वह drug and cosmetics act ही लागू होता है उसी के अंदर describe किया होता है आर्वेदिक medicine को तो जो उसकी manufacturing लेकिन उसके अंदर है यह sale की बात आती है hair marketing की बात गी बात है तो और तो उनके लिए अर्वेदिक इनानी सीद्धा medicine में किसी परकार के lessons की जूरत नहीं होती केवर हम fan dominance की जूरत होगी तो point पर बैते कि अगर हम अर्वेदिक medicine को बेचना चाहते हैं तो हमें किस भी सकते बैसिकली दो तरह से हम अर्वेदिक मेडिसीन को बेच सकते हैं जब हम यहां पर अर्वेदिक मेडिसीन की बात करते हैं तो उसमें जो यूनानी मेडिसीन है सिद्धा मेडिसीन है दोनों ही कवर हो जाती है तो जब भी हम अर्वेदिक मेडिसीन की बात करेंगे तो यूनानी और सिद्धा मेडिसिन उसमें इंक्लूड ही हम लेके चलेंगे तो दो तरीकी से आप बेज सकते हो या तो आप उसको ओनलाइन वे से बेज सकते हो या ओफलाइन वे से बेज सकते हो कि पहले बात करते हैं online बेजने की कि अगर आप अर्वेदिक मेड़िशन को online बेजना चाहते थो आप कैसे बेज सकते हो online अगर आप अपने अर्वेदिक प्रॉडट को बेजना चाहते हो तो आपको इक जहसमर की जोट पड़ती है और दूसरी अपको pencard करते हैM of line marketing की अगर बात करते हैं हम blue अगर आपका कम भी है तो map business के भी कर सकते हो लेकिन जब अगर आप चाहे ओनलाइन जब भी बेचने जाएंगे तो आपको GST नमबर लेना बहुत जरूरी हो जाता है उसके लिए तो ओनलाइन भी दो तरीके होते हैं या तो आप existing जो B2C पॉर्ट्ट्स होते हैं उनके थूरू बेच सकते हो अपने प्र 측정을 सकते हो जते हो तो वहाँ पे भी आपको थोड़ाजसा जो ON LINE जब आप सेलिंग चाहते हैं तो आपको basic SEO knowledge होना जरूरी है चाहिए आप अपनी website या app के थूरू बेच रहे हो क्योंकि जरूरी नहीं आपको coding की knowledge हो क्योंकि website या app आपको कोई भी developer बना के देदेगा लेकिन जब आप उसको बेचने जाएंगे अपनी website के थूरू या अपनी web के थूरू उसमें थोड़ा ज् मैनत लगेगी दूसरी जो existing bottles होते हैं उन पर पहले ही काफी traffic होता है काफी customer base होता है उनका तो उनके थूरू बेचना थोड़ा starting में easy रहा जाता है अगर आप थोड़ी सी मैनत करेंगे तो आपको जो सबसे main चीज है सबसे main जो चीज है वो यही है कि आपको थोड़ा सा SEO की knowledge होना जरूरी है थोड़ा सा आपको digital marketing की जरूरत है क्योंकि जब आप दूसरी website होगे थूरू भी बेचोगे तो आपकी जो visualty है उसको increase करना आपको आना चाहिए जब अपनी app और website के या app के website के थूरू आप बेचोगे तो आप उसको कैसे search engine पे organic traffic उसको बेच सकते हुआ कैसे आप paid रूप से उसको promote कर सकते हो different different ways है आप उसको search engines पे उसके आवलावा digital marketing में आप उसको social networks के थूरू कैसे आप उनके customer को convert कर सकते हो digital marketing भी कहीं तरीके होते हैं जैसे उनमें जो मेन मेन होता है वो लोगिंग होता है content marketing होता है social channels का उप्योग आप कितनी एच्छी तरह कर सकते हो उनके free tools का उप्योग करके उनके paid promotions का उप्योग करके facebook का page हो गया group हो गया youtube का channel हो गया linkedin हो गया instagram हो तो काफी उन सब की आपको basic अर्वेदिक products को online बेजना चाहते हो तो की तरह एक तो online वेज के बारे में हमने discuss की अगर offline आप बेजना चाहते है traditional तरीकों से आप बेजना चाहते हैं तो वहाँ पे भी काफी वेज है अब अगर आप अपने अर्वेदिक product को बेजना चाहते हो आप prescription marketing कर सकते हो आप अच्छे showrooms है अच्छे malls वगेरा है अर्वेदिक product के तो उन पे अपने product को परचार कर सकते हो आप अर्वेदिक franchise ही दे सकते हो उसके तो आप door to door marketing में जा सकते हो आप direct selling MLN companies का concept उनके पास भी ज्यादा दर product आजकल आर्वेदिक ही होते है तो उस वे से आप अपने product बेज सकते हो आप से टैली marketing कर सकते हो आप अपने phone के तुरू बेज सकते हो आप इसके अलावा जो योगा को लाशीज वगेरा होती है जो पाक वगेरा होते हैं जहां पर health से related चीज़े होती है वहां पर अपने counter लगात आजकल यह भी concept काफी famous हो रहा है वहां पर आपके बार बह अच्छा अर्वेदिक medical store खोल के भी आप किसी अच्छी जंग है फ्राइम लोकेशन पर अगर आफ आमा का नहीं कोलना चाहते के वहां से भी अपने product को या दूसरी companies के product को भी आफ सेल कर सकते हो उमीद करते हैं यह information आपको अच्छी लगी होगी